सर, मैं एक और सवाल आपसे पूछना चाहती हूं कि अभी भारतीय सेना के जिम्मे 15,000 किलोमीटर की तो सीमा सुरक्षा है, तकरीबन साढ़े सात किलोमीटर की समुद्री सीमा की सुरक्षा है, लगभग डेढ़ हजार किलो, डेढ़ हजार द्वीप हैं, 135 से ज्यादा सरकारी प्रतिष्ठान हैं, साढ़े तीन हजार तटीय गांव हैं, 11 प्रमुख बंदरगाह हैं और 241 और बंदरगाह हैं, और इसके अलावा और बहुत सारे चैलेंजेस सेना के पास हैं। तो सेना को ये डीफोकस करने की तरफ, ए पॉलिटिकल से पॉलिटिकल करने की तरफ बड़ा कदम माना जाए, और उसमें सेना का क्या से है? What will armed forces do in this case?
General Jaini से पूछिए ना,
गरिमा, आप मेरे से पूछ रही हैं?
जी एब्सोल्युटली सर, आप ही से सवाल।
जनरल जैनी।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, थैंक यू गरिमा। सबसे पहले धन्यवाद कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि इस डिबेट में मैं आके अपने योगदान दे सकूं, और जो कुछ भी मैं बोलूंगा वो दिल से नहीं दिमाग से बोलूंगा, और बिल्कुल सटीक और बिल्कुल अटूट शब्दों में बात को बिल्कुल साफ तरीके से मैं समझाने की कोशिश करता हूं। मुझे मेरे जो साथी वक्ता हैं, जनरल बिशंबर हैं, शिवाज हैं, नयन हैं और, अ, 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 कोचर हैं, इनका दर्द और इनका रोष मुझे बिल्कुल समझ में आता है और बहुत हद तक मैं इनसे सहमत हूं जो कुछ भी इन्होंने कहा, और जो कुछ भी इन्होंने कहा उससे मेरा काम और ज्यादा आसान हो गया है। देखिए, दो या तीन बातें बहुत साफ हैं। सबसे पहले ये फौज जो है हमारी Indian army, navy, air force, ये किसी पार्टी की गुलाम या टट्टू नहीं है। ये देश की फौज है, ये देश की डिफेंस army है। ये congress या bjp या इधर उधर की जो पार्टियां हैं इनके, इनकी गुलाम नहीं है। जो भी पार्टी सरकार में रूल में होगी उनके हुक्मों की तामील करना हमारा फर्ज बन जाता है, क्योंकि हम अपोलिटिकल army है। This is the biggest and the only one solid apolitical army in the world. हम एग्जाम्पल हैं अराजनीतिकता का। लेकिन हम देख क्या रहे हैं कि 1961 के बाद और खासकर कि 1971 के बाद और 72 तक तक 2014 के बाद army का पॉलिटिसाइजेशन धीरे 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 गरिमा बढ़ता जा रहा है, और army का स्टेटस उसके साथ साथ में धीरे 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 क्या तेजी से कम करते चले जा रहे हैं। बात करी लोगों ने हमारे सोशल प्रोटोकॉल की, ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस की, पेंशन की, ओआरपी की, हमारे यूटिलाइजेशन की। अब मैं आता हूं दो बड़े मुद्दों के ऊपर में। बेसिक रोल जो है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है to ensure the sovereignty, integrity and national security of the borders of this country. In the interest of national security, external and internal, ये हमारा रोल है।
ये हमारा रोल है और इस रोल के लिए there is a period of war, there is a period of no peace no war and there is a period of peace जिसमें कि, कि हम ट्रेनिंग करते हैं। जवान जो है वो हमारा कोई जादू का डंडा नहीं है कि वो हिमालय में भी लड़ेगा, पाकिस्तान से भी लड़ेगा, नौडूबी के अंदर में समुद्र के नीचे भी जाएगा और हवा में भी लड़ेगा और आपकी ये जो है सेल्फी पॉइंट के ऊपर भी खड़ा हुआ प्र, आपका प्रचार करेगा। हम कोई लाउड स्पीकर नहीं है सरकार के, ना ही हम इश्तिहार है, ना ही हम रबर स्टैंप हैं। हम इस देश के सिपाही हैं। इस देश की रक्षा, इसकी अखंडता, इसकी इसकी एकता बनाने हमारा काम है और हमको उसी के लिए छोड़ देना चाहिए, ना कि के एरा गहरा नत्थु के।
Sir that's what I asked. हाँ हाँ
एक मिनट, एक मिनट, लेट मी फिनिश। आपने देखिए सबसे लंबा नाम मेरा है आदित्य जंग बहादुर जैनी, और लेकिन चांस मुझको पांचवा नंबर पे मिला, पर कोई बात नहीं है। देखिए वीपी मलिक ने बहुत सही बोला है, we are apolitical, leave us alone, leave us alone. Message should go to the government and to the bureaucracy. लेकिन ब्यूरोक्रेसी जो है वो गवर्नमेंट को मिसगाइड करती है, नेताओं को मिसगाइड करती है। दोनों मिलकर हमको सिगरेट के बट के माफिक रगड़ते रगड़ते रगड़ते। आप वो दिन भूल गए जिस दिन की के राजपथ के ऊपर में फौज को बुलाया गया था योगा के मैट ले डाउन करने के लिए। आप वो दिन भूल गए जबकि के तबलीगी वालों ने नरेला में गंध मचाई थी और एक प्लाटून फौज की भेजी गई थी सफाई करने के लिए। यह हमारा काम है? बिल्कुल नहीं हमारा काम है। रोने की बात यह कि जो आज हमारे आ, आ, हमारे जो ओहदेदार हैं, जो वर्दी में बैठे हुए हैं, मुंह बंद करके, कान बंद करके, अपना अब अब बिल्कुल चुप करके बैठे हैं, वो नहीं रेस कर रहे।
that's what I asked sir.
मैनिक शो जैसे आज जनरल हमारे यहां पैदा ही नहीं होते।
Absolutely sir, यही मैंने बोला, जैसे विशंबर जी ने कहा कि
दूसरी बात, एक बात, जब हम सर्विस में
फोर्स का कोई से नहीं है, force,
नहीं, Garima, let me finish, let me finish, please please give me, just give me 30 second more, 30 second more please.
please carry on sir, please carry on. हाँ
When we are apolitical in service, when we are when we are apolitical, Garima, in service, we continue to be apolitical even after service.
Retired
ये तो बहुत दुखित बात है कि कई वेटरन्स ने किसी न किसी पार्टी की मेंबरशिप ले ली है, उस पार्टी के टट्टू बन गए और उस पार्टी के वॉइस वॉइस मेल बन गए हैं वो लोग, और इसलिए वो ये गलत मैसेज जाता है। एक कॉमन सिविलियन क्या समझेगा जब हम सेल्फी पॉइंट के ऊपर में खड़े होकर बोलेंगे जी सरकार ने ये किया, सरकार ने वो किया, सरकार ने टॉयलेट बनाए, सरकार ने ईंधन के सिलेंडर बांटे, सरकार ने ये किया वो किया।
ग्राउंड पे होगी नहीं।
ये हमारा काम है। आप बाकी एजेंसीज को क्यों नहीं यूज करते हैं?
हम्म
आपके पब्लिक रिलेशंस के पूरा डिपार्टमेंट है, पूरी एक मिनिस्ट्री है, उनको यूज करिए आप। Why are you bloody well using the army for and veterans for this? हमें बेइज्जती करने के लिए, सड़कों पे खड़े करने के लिए नौ शहरों में गंद गंद गए, मतलब कि जो कुछ देश की गंद है वो हम उठाएं और आप, और सारे पैसे आप लूटे, और तनख्वाहें आप ले, डबल पेंशन आप ले, एनएफयू नॉन फंक्शनल अपग्रेड आप लोग ले, एयर इंडिया के ब्लडी पासेस आप लोग ले, और हम तो है वो देश का गंद उठाते रहे।
बिल्कुल यहीं पर यह सवाल बनता है। हम्म A.J.B. Jaini,
ये बकवास बंद होनी चाहिए गरिमा, बहुत ज्यादा हो गया है ये।
जगदीप दहिया, एब्सोल्युटली सर।
और मैं पूरा सहमत हूं विशंबर दयाल से, शिवाज से, नैन से और, और अ, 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 अपना कोचर साहब से।